नमस्कार, मैं संजीव कुमार। केवल एक बात बदलकर सब कुछ बदल सकता है। पावर ऑफ वन थिंग, एक बात की शक्ति। इस पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर रैंडी कार्लसन। इस पुस्तक के सार संक्षेप का छठा भाग मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। जीवन सुव्यवस्थित करने के लिए पावर ऑफ वन थिंग। काम के तीन नियम हैं। असमंजसता से सहजता खोजें, मतभेद से सुसंवाद खोजें, समस्या के बीच ही हल छिपा होता है। Sir Albert Einstein. घर और मन दोनों जगह से अनावश्यक, अनुपयोगी चीज़ों, बातों को अवश्य फेंक दें, तभी आवश्यक, उपयोगी चीज़ों, बातों को सहेज पाएँगे। हमारा जीवन सरल है अथवा उलझा हुआ है, वह इस बात पर निर्भर करता है कि हम अपने मन में घर करके बैठे विचारों के फैलाव को कैसे समेटते हैं। उलझन के कारण ईश्वर द्वारा हमें दिए गए कार्यों की करने की रफ्तार कम होती है और हमारी प्रगति की गति भी कम हो जाती है। उलझनों के प्रति तीव्र गुस्सा होने के बावजूद उलझन हमारे जीवन में कैसे प्रवेश करती हैं? उलझन उत्पन्न होने के सात कारण हैं। पहला, आप काम के बोझ तले दब गए हैं। इससे हम करने कुछ जाते हैं और उसका परिणाम कुछ और ही होता है। दूसरा, शुरुआत कहाँ से करें यही नहीं मालूम होता। समस्या संबंधों की हो, आर्थिक हो या घर स्वच्छ रखने की हो, शुरुआत कहाँ से करें यही समझ में नहीं आता है। तीसरा, आपको उलझनों की आदत हो गई है।
सामान का फैलाव या उलझन हमें पसंद नहीं होता, फिर भी जाने अनजाने हमें उनकी आदत लग जाती है। कुछ लोगों के घर में काफ़ी कचरा फैला होता है, लेकिन उन्हें उसकी इतनी आदत हो चुकी होती है कि उन्हें इसमें कुछ भी गलत नहीं लगता। इसी प्रकार कई लोग अनुचित कार्यों को सहजता से करते रहते हैं क्योंकि उन्हें इसकी आदत पड़ गई है। चौथा, आप बदलाव को स्वीकार करने से डरते हैं। स्वयं में बदलाव लाने में हम असहज होते हैं। प्रत्येक वस्तु के लिए स्थान निर्धारित करना और उस वस्तु को उसकी जगह पर रखने का बदलाव हम स्वीकार नहीं कर पाते हैं। पांचवा, हम वस्तु, लोग और होने वाले परिणाम नियंत्रित नहीं कर पाते। कई लोग बेचैन करने वाले संबंधों अथवा बातों को नाहक ही लेकर बैठते हैं। कुछ संबंधों में दूरी आ जाती है। ऐसे संबंध वेदनादायक होते हैं। यदि मानसिक उलझन कम हो जाए तो ऐसे संबंधों में वेदना कम होती है तथा हमारा चिड़चिड़ापन कम हो जाता है। किसी व्यक्ति के बोलने अथवा व्यवहार के कारण हमें तीव्र वेदना होती है और उसे हम सहज रूप से क्षमा नहीं कर पाते। यदि हम उन्हें सहज रूप से छोड़ दें तो वह दोबारा हमें तकलीफ़ देगा, ऐसा डर हमारे मन में बना रहता है। ऐसा लगता है कि आप प्रतियोगिता कर रहे हैं। एक सटीक कहावत है, जिसके पास सबसे ज़्यादा खिलौने होंगे वह विजेता होगा। मेरे पड़ोसी या दोस्त के पास कोई वस्तु है तो मेरे पास भी वह वस्तु होनी चाहिए, बल्कि उससे अच्छी होनी चाहिए। इसी आशय से हम वस्तुओं का संग्रह करते जाते हैं और अनजाने में ही इस प्रतियोगिता में भाग लेते हैं। सातवां, महत्वपूर्ण बातों को एक तरफ़ करके आप तात्कालिक काम करने लगते हैं।
आपका पूरा समय इस तात्कालिक उत्पन्न समस्या को सुलझाने में ही निकल जाता है। परंतु यह भी ज़रूरी ही था। अतः पूर्व नियोजित महत्वपूर्ण काम को भूलना नहीं है। उलझन क्यों? उलझन पैदा होना यह अनसुलझी समस्याओं का लक्षण होता है। ऐसी स्थिति में या तो अपने विचार बदले या फिर काम, क्योंकि दोनों का परिणाम आपकी भावनाओं पर होता है। उलझन कम करना भी वैसा ही है। या तो आप उलझन कम करने का प्रयास करें या फिर उसमें निहित मूलभूत समस्याओं को सुलझाने का प्रयत्न करें। घर के अंदर बिखरी वस्तुओं को समेटना आसान होता है, किंतु मन में संचित विचारों की उलझन को समेटना अत्यंत कठिन होता है। स्कॉट पैक अपनी पुस्तक द रोड लेस ट्रेवल्स में लिखते हैं, समस्या नष्ट नहीं होती, बल्कि उसे सुलझाने के लिए उपाय ढूँढने पड़ते हैं, अन्यथा वह आपकी प्रगति या विकास में बाधक बनती है। उलझन होना इस प्रकार की समस्या का ही लक्षण होता है। फैले हुए सामान की अवहेलना करना या अनसुलझी समस्या, ये दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। तटस्थ रूप से ज़िंदगी की ओर देखने पर मालूम पड़ता है कि हमारे जीवन में अत्यंत छोटी छोटी बातों के कारण कई उलझन पैदा होती हैं और यही उलझन हमारी प्रगति में बाधक बनती है। धन्यवाद, नमस्कार। शेष अगले अंक में। पिछला अंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। धन्यवाद।